हेलो, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आप देख सकते हैं यहाँ पर Indian council of social science ressearch centre में जो है एक वैकेंसी निकल के आ रहा है। तो आप सभी देख लीजिए जो इसका इम्पोर्टेंट डेट क्या रहने वाला है, क्वालिफिकेशन क्या रहना चाहिए और जो है आपको एग्ज़ाम किस किस चीज़ का होगा और भी कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं notification आप सभी, तो इस notification को ओपन करते हैं और डिटेल में आप लोग समझिए जिससे कि आपको जानकारी सटीक मिले, सही मिले। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो है इंस्ट्रक्शन दिया गया है, आप सभी instruction to the fill the online application form. तो यहाँ पर देख सकते हैं ये इंस्ट्रक्शन दिया गया है। और तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर कैटेगरी की बात की गई है, तो आपको जो है यूआर कैटेगरी में, ओबीसी कैटेगरी में यहाँ पर देख सकते हैं लेवल टेन का जो है पंद्रह सौ पेमेंट लगने वाला है। यहाँ पर जो है लेवल सिक्स हज़ार रुपया और यहाँ पर लेवल टू के लिए जो है आठ सौ रुपया लगने वाला है। और यहाँ पर देख सकते हैं एससी और एसटी कैटेगरी में कितना लगेगा, तो सात सौ पचास लगेगा लेवल टेन के लिए। लेवल सिक्स के लिए जो है पाँच सौ रुपया लगेगा, लेवल टू के लिए जो है चार सौ रुपया लगेगा। और आप अगर एक्स्ट्रा सर्विस मैन की तरफ से आते हैं तो यहाँ पर वुमेन कैंडिडेट एक्स्ट्रा सर्विस मैन का कोई भी फीस नहीं लगने वाला है। उसके बाद चलिए आगे बात करते हैं हम जो है इसका ऑफिशियल वेबसाइट, इस वेबसाइट पे जाकर के जो है आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए सबसे पहले जो है इम्पोर्टेंट डेट जो रखा गया है आपका चार जनवरी 2024 से जो है स्टार्ट होगा और जो है इसका लास्ट डेट जो रखा गया है ऑनलाइन सबमिट करने का आपको जो है पाँच फरवरी 2024। तो यहाँ तक जो है आपको पाँच फरवरी तक ध्यान रखना है और इस फॉर्म को जो है ज़रूर से अप्लाई कर देना है टाइम रहते हुए, ठीक है। टाइम रहते हुए अगर आप सभी अप्लाई कर देंगे तो ज़्यादा बढ़िया होगा आप सभी के लिए। इसके बाद चलिए आगे देखते हैं कि क्या रहने वाला है आपका जो है। ये हो गया महत्वपूर्ण तिथि, इसको जो है आप सभी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देख लेते हैं क्या क्या दिया गया है इंस्ट्रक्शन में, जिसको आपको ध्यान में रखते हुए इस फॉर्म को जो है अप्लाई करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो है सिलेबस दिया गया है और ये जो है लोअर डिवीजन क्लर्क का जो है सिलेबस आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है। तो ये जो है टाइमिंग होने वाला है, एक घंटा का टाइमिंग दिया जाएगा, यानी कि साठ मिनट का टाइमिंग होगा। और आपका जो है जनरल इंटेलिजेंस देख सकते हैं पच्चीस क्वेश्चन रहने वाला है, जो कि पचास मार्क्स का होगा, ठीक है, पचास मार्क्स का होगा। उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज रहने वाला है आपका पच्चीस क्वेश्चन, और पच्चीस क्वेश्चन ये कितना का, तो फिफ्टी मार्क्स का होगा। और उसके बाद जो है आपका जनरल अवेयरनेस रहेगा, ठीक है, क्वांटिटेटिव रहेगा पच्चीस क्वेश्चन। तो ये सब जो है आप सभी जानते हैं, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम या कंपटीशन का एग्जाम देते हैं तो आप सभी का जो है सौ क्वेश्चन रहता ही रहता है निश्चित तौर पे, ठीक है। तो ये हो गया आपका मार्क्स, यहाँ पर देख सकते हैं टोटल को कैलकुलेट कीजिएगा तो 200 मार्क्स का एग्जाम रहने वाला है। उसके बाद चलिए इसमें देख लीजिए 30 मिनट का जो है आपको डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा जो कि 100 मार्क्स का होगा, ठीक है। एसे राइटिंग आपको करना होगा जो कि आपको 100 मार्क्स का होगा। उसके बाद चलिए इसका सिलेबस भी देख लीजिए, यहाँ पर जो है दिया गया है। तो इस सिलेबस के अनुसार आप लोग स्टडी करते हैं तो आराम से इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि सिलेबस से ही पूछा जाता है, कोई भी क्वेश्चन इसी सिलेबस के अनुसार पूछा जाता है, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज का सिलेबस देख लीजिए, सबका अपना अपना सिलेबस दिया गया है। जनरल इंटेलिजेंस का सिलेबस दिया गया है। तो इस सिलेबस को जो है ध्यान में रखते हुए आप सभी जो है तैयारी कीजिएगा तो इस एग्जाम को आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं। तो ये हो गया जनरल अवेयरनेस, सारा सिलेबस हो गया। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लीजिए डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए जो है दिया गया है। तो डिस्क्रिप्टिव पेपर में आप जो है देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपका दिया गया है, इस हिसाब से जो है आपका डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए इसमें कितना स्पीड मांगा गया है, तीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होना चाहिए, आपको पच्चीस वर्ड पर मिनट हिंदी में होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा आप सभी, जो तीस और पच्चीस आराम से आप टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ पर रिसर्च असिस्टेंट का जो है वैकेंसी है, इसमें जो है डेढ़ घंटे का एग्जाम रहने वाला है, ठीक है। नब्बे मिनट का इसमें भी जो है सेम आपका जो है इसमें थोड़ा बढ़ा दिया गया है, अढ़ाई सौ अंक का जो है एक सौ पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आपका जो है सिलेबस भी इसमें भी दिया गया है। उसके बाद इसमें भी जो है डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा, लैंग्वेज टेस्ट होने वाला है जो कि सौ मार्क्स का होगा। उसके बाद चलिए आगे देख लीजिए, इसका जो है सिलेबस भी दिया गया है, computer based objective type test होगा, ठीक है। तो आप सभी जो है इस सिलेबस को ध्यान में रखिएगा और इस फॉर्म को भरते हैं तो सिर्फ इस पे फोकस कीजिएगा तो आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं। इसको सिलेबस को जो है आप सभी स्क्रीनशॉट लेना चाहते होंगे तो ले करके रख लीजिएगा, ठीक है। मैथ होगा, साइंस होगा, ठीक है, ये सब तो आराम से रहता ही है किसी भी एग्जाम में, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव टेस्ट का भी जो है दिया गया है, तो इसको भी जो है आप सभी ध्यान में रखिएगा, ओके। उसके बाद चलिए यहाँ पर जो है असिस्टेंट डायरेक्टर, तो यहाँ पर असिस्टेंट डायरेक्टर का जो है डेढ़ घंटा का एग्जाम होने वाला है। इसमें भी कितने मार्क्स का, तो अढ़ाई सौ मार्क्स का जो है एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप सभी ध्यान में रखेंगे। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए जो है डिस्क्रिप्टिव टेस्ट जो है सौ मार्क्स का इसमें भी होगा। तो इसमें लेटर राइटिंग भी होगा, इंग्लिश लैंग्वेज and comprehension, essay writing भी होगा। तो ये सब चीज़ इसमें रहने वाला है, जो कि आप इस पद के लिए अगर आवेदन देते हैं तो असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर जो है इंटरव्यू भी होगा, जो कि हंड्रेड मार्क्स का होगा आपका इंटरव्यू। और इसका जो है सिलेबस आप सभी देख लीजिए, यहाँ पर जो है जनरल अवेयरनेस में देख सकते हैं सारा सिलेबस दिया गया है। उसके बाद न्यूमेरिकल से दिया गया है, रीजनिंग से दिया गया है, सिलेबस सभी का जो है दिया गया है। और यहाँ पर पेपर टू में जो है देख सकते हैं डिस्क्रिप्टिव पेपर का भी जो है दिया गया है। लेटर राइटिंग है, यहाँ पर जो है English language and comprehension, essay writing, ठीक है। तो ये सब चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस फॉर्म को जो है आप लोग ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो है जनरल इंस्ट्रक्शन भी दिया गया है, इसको भी जो है आप लोग अगर स्टडी करना चाहते हैं, रीड करना चाहते हैं तो इसको जो है पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो का निष्कर्ष यही निकलता है, जो इसमें तीन तरह का पोस्ट है, देख सकते हैं। लोअर डिवीजन क्लर्क हो गया फर्स्ट पोस्ट, उसके बाद सेकेंड पोस्ट देख लीजिए, और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो है रिसर्च असिस्टेंट का जो है पोस्ट हो गया सेकेंड पोस्ट, उसके बाद चलिए थर्ड पोस्ट देख लीजिए। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो है असिस्टेंट डायरेक्टर का पोस्ट दिया गया है। तो तीन तरह का जो है पोस्ट इसमें निकाला गया है और आप सभी इंपॉर्टेंट डेट देख ही लिए हैं। तो इस हिसाब से जो है आप लोग इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कर दीजिएगा। टाइम रहते ही आपका जो है एक महीने का टाइम दिया जाता है और इसमें जो है आपको अप्लाई करना रहता है। तो अच्छा वैकेंसी है, आप सभी जो है चार जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा और जो है पाँच फरवरी तक अप्लाई कर पाएंगे इस फॉर्म को। तो समय रहते अप्लाई कर दीजिएगा। और ये वीडियो अगर अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को भी जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का दिल से। और एडवांस में आप हैप्पी न्यू ईयर की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमेशा खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।